Hello guys, welcome back. Structure of atom की वीडियो नंबर 26 में आपका स्वागत है। और अभी हम जो करने वाले हैं वो Electronic configuration है। और Electronic configuration का जो आज का टॉपिक है बहुत खास टॉपिक है। आज की क्लास से कुछ ना कुछ एग्जाम में जरूर आएगा, ये बात साफ है। तो स्टार्ट करते हैं Electronic configuration से। अभी तक जो हमने रूल पढ़े थे वो आफबाउ रूल और पॉली एक्सक्लूजन प्रिंसिपल और हुंड्स रूल के बारे में पढ़ा था। तो स्टार्ट करते हैं आज की इस क्लास को। तो सबसे पहले जो हमारे पास लिस्ट में है, हम एक लेवल से अगले लेवल की तरफ चलेंगे, तो छोटे लेवल से अपर लेवल की तरफ चलेंगे Electronic configuration को करते करते। तो शुरुआत करते हैं पहले से। तो पहला क्वेश्चन है इसका Electronic configuration का, इसको मैं पहला लेवल कहूँगा, फर्स्ट लेवल, ठीक है। थर्ड लेवल तक आपको आते आते सब कुछ समझ में आ जाएगा। और फर्स्ट लेवल, तो यहाँ पे सबसे पहला जो क्वेश्चन है जिसके आपको Electronic configuration करनी है वो है ऑक्सीजन, जिसका एटॉमिक नंबर है एट, और हम पहले भी इसको कर चुके हैं। तो देखो one S two, two S two, two P, कितना एट है तो टू प्लस टू फोर, और यहाँ भी आ गया क्या फोर, ठीक है। One S two, two S two, two P four, ये हो गया। अगला है सिलिकॉन फोर्टीन, इसको कैसे करेंगे, one S two, two S two, two P six, इस तरीके से हो गया। अब फोर्टीन है टोटल, तो टेन तो हो गए। अब उसके बाद जो आएगा वो क्या आएगा, थ्री एस टू और थ्री पी टू, यानी टोटल इलेक्ट्रॉन फोर्टीन है। तो जो लास्ट क्लास में एनर्जी का एक लेवल बताया था कि इस एनर्जी लेवल को ही फॉलो करेंगे, आबो में हमने पढ़ा था इंक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ एनर्जी, और आपको याद होगा हमने वहां पे इस तरीके से सभी एनर्जी लेवल को लिख दिया था। क्या वन एस, सबसे पहले वन एस था, फिर क्या था वन एस के बाद टू एस टू पी, ठीक है, फिर आ गया थ्री एस थ्री पी, और थ्री डी से पहले क्या आता था फोर एस। लेकिन मैं आपको एक एडवाइस देता हूं, आप यहाँ थ्री डी ही लगाओ, ठीक है, यानी वन है तो वन एस, टू है तो two S two P, three है तो three S three P three D, और यहाँ फोर एस। बस यही आपके सिलेबस में है, यहाँ तक फोर एस तक ही, ठीक है, यही आपके सिलेबस में है। करना क्या है, करना ये है, लिखेंगे तो हम थ्री डी को पहले, लेकिन क्योंकि हमें पता है जो एनर्जी है वो किसकी ज़्यादा है, वो इन दोनों को अगर हम चेक करें तो एनर्जी जो है वो थ्री डी की ज़्यादा है, तो थ्री डी को तो बाद में लिखना चाहिए था और पहले फोर एस को लिखना चाहिए था, लेकिन नहीं, लिखेंगे हम थ्री डी को पहले, लेकिन भरेंगे हम फोर एस को पहले। मैं फिर बोलता हूँ, लिखेंगे हम थ्री डी को पहले, लेकिन फिल किसको करेंगे हम पहले, फोर एस को। आपकी एनसीईआरटी को आप ध्यान से देखोगे तो उन्होंने भी कुछ ऐसा ही किया है, वो हर बार आपको इसी तरीके से दिखाएंगे। वो पहले लिखते किसको हैं, देखो आपकी एनसीईआरटी में बिल्कुल लास्ट में ये कॉन्फ़िगरेशन है, इनको देखो। वो कहते हैं कि थ्री डी को लिखते पहले हैं लेकिन फिलअप किसको करते हैं, फोर एस को। अगर हम देखें तो कोई ऐसा केस यहाँ देखो, ये जो केस है ये है पोटेशियम का। पोटेशियम में हमने किसको, इनको, उन्होंने किसको पहले भरा है, फोर एस को। फोर एस को पहले फिल किया है और थ्री डी को छोड़ दिया खाली। यानी इन दोनों का अगर नंबर आए तो पहले किसको फिल करेंगे हम, फोर एस को फिल करेंगे और उसके बाद किसको फिल करेंगे, थ्री डी को फिल करेंगे, इस तरीके से। तो स्टार्ट करते हैं आगे क्या है हमारे पास और जो केस है, मैंने रूल पहले ही बता दिया। पहला और सबसे खास रूल है, लिखो आप थ्री डी को पहले लेकिन भरो फोर एस को पहले, अगर यहाँ तक आए तो। तो और आगे चलते भी तो पहला ही लेवल है, फर्स्ट लेवल पे चल रहे हैं हम। तो यहाँ पे अगला जो क्वेश्चन आता है वो है क्लोरीन। क्लोरीन है सेवनटीन, इसको कैसे फिल करेंगे, ये भी सिंपल है, one S two, two S two, two P six, three S two, three P six और यहाँ पर आ जाएगा थ्री पी सिक्स के बाद अब, अ, क्या बताओ, थ्री पी के बाद क्या आएगा, जस्ट ए मिनट, सेवनटीन है ना, तो टेन टू ट्वेल्व और यहाँ फाइव आ जाएगा। <clears throat> हो गया फिर क्लोरीन हो गया, ठीक है ना, इस तरीके से। और अगर आप आगे देखो तो ये है आपका कैल्शियम, कैल्शियम है ट्वेंटी, कैसे करोगे, one S two, two S two, two P six, three S two, ठीक है, थ्री पी सिक्स, अब ये एटीन हो गया। अब देखो लिखेंगे तो हम थ्री डी को पहले, लेकिन भरेंगे किसको पहले, फोर एस को, ठीक है। लिख दिया हमने थ्री डी, लेकिन फिलअप करा तो यहाँ पर हमें, हमने चेक किया यहाँ तक टेन इलेक्ट्रॉन है, ten plus eight, eighteen electron हो गए, एटीन के बाद दो ही रहेगी तो दो यहाँ और यहाँ जीरो आ जाएगा आपका, ठीक है। जिस पे जीरो आता है वो आप चाहो मत लिखो, तो यहाँ इसको आप हटा सकते हो, नॉर्मली फोर एस आ जाएगा। ये होगी कॉन्फ़िगरेशन। तो पहला रूल क्या सीखा आपने, लिखेंगे हम थ्री डी को पहले लेकिन फिल किसको पहले करेंगे, फोर एस को, ये पहला रूल है। दूसरा रूल, अगर मान लो अठारह से ज़्यादा इलेक्ट्रॉन है, जैसे ट्वेंटी इलेक्ट्रॉन है, ये एटीन से ज़्यादा इलेक्ट्रॉन है, तो आप इस कॉन्फ़िगरेशन को ऐसे भी कर सकते थे। कैसे, ऐसे।
भाई अठारह हो गया ना, अठारह से ज़्यादा है तो एटीन तक कौन होता है, याद करो एटीन एटॉमिक नंबर आर्गन का होता है, तो हम इसको यहाँ क्या कर सकते हैं, आर्गन, यानी इतनी कहानी नहीं लिखनी पड़ेगी यहाँ से यहाँ तक कि ये सारे का सारा कितना है, अठारह इलेक्ट्रॉन है, एटीन इलेक्ट्रॉन है, तो आर्गन, आर्गन के बाद आप लिखोगे, आदत डाल लो आर्गन के बाद थ्री डी फोर एस लिखने की, आर्गन के बाद थ्री डी फोर एस। अब देखो कैसे करेंगे कॉन्फ़िगरेशन, यहाँ ट्वेंटी है तो यहाँ कितने हो गए एटीन, एटीन प्लस मैंने क्या कहा था, लिखेंगे इसको पहले, लिखेंगे भरेंगे इसको पहले, एटीन प्लस टू ट्वेंटी, यहाँ कुछ नहीं है तो जीरो। अब इसको चाहो तो कैसे लिख सकते हो, क्या, आर्गन फोर एस टू, क्योंकि डी जीरो को नहीं लिखते, जीरो को नहीं लिखते। दिस इज योर आंसर। उम्मीद है आपको समझ में आया होगा ये, ठीक है। तो इस तरीके से ये कैल्शियम है, इस कैल्शियम को आप ऐसे लिख सकते हो, ऐसे लिखोगे तभी भी गलती नहीं होगी, ऐसे लिखोगे तभी भी गलती नहीं होगी। कहने का मतलब है आपके तीनों पोर्शन जो हैं वो करेक्ट माने जाएँगे। कौन कौन से, एक तो ये पोर्शन करेक्ट माना जाएगा, ये करेक्ट है, ये भी करेक्ट माना जाएगा, ये भी करेक्ट माना जाएगा, लेकिन सबसे जेंटलमैन तरीका ये है, ठीक है ना, सबसे जेंटलमैन। और आगे चलते हैं कहानी को और आगे प्रोसीड करते करते अब हम आते हैं अगले सेक्शन पे, जहां पर हमारे जो न्यूमेरिकल हैं उनमें क्वेश्चन है उसमें और आगे चलते हैं। वेनेडियम, वेनेडियम पे आते हैं। अब ये यहाँ से स्टार्ट हो जाएगा आपका second level, second level, second level. Okay, vanadium जो कि है ट्वेंटी एट, ठीक है, वेनेडियम ट्वेंटी एट। इसकी कॉन्फ़िगरेशन करेंगे तो क्या आ जाएगा यहाँ पे, वेनेडियम ट्वेंटी एट में वही आर अठारह से ज़्यादा है ये, तो आर्गन, आर्गन के बाद आदत क्या है हमारी थ्री डी और फोर एच लिखने की, तो ट्वेंटी एट है, तो ये तो हो गया कितना आपका एटीन प्लस टू ट्वेंटी और आठ जो रह गए वो यहाँ लिख दो, एट ट्वेंटी एट हो गया, ठीक है। उसी तरह से और आगे चलें तो ये आयरन है, आयरन तो वेरी पॉपुलर ट्वेंटी सिक्स, तो ये कैसे हो जाएगा आर्गन थ्री डी में कितने हो जाएंगे भाई, वही फोर एस, पहले फोर एस को फिल करेंगे टू, और जितने बच गए सिक्स वो यहाँ आ जाएंगे। निकल हो गया, इसके अलावा स्कैंडियम हो गया, ये ट्वेंटी एट है, ये ट्वेंटी वन है। आप चाहो तो वीडियो पॉज करके खुद ट्राई कर सकते हो, ठीक है। तो आ, इसका आंसर क्या आ जाएगा, iron cobalt vanadium, vanadium scandium titanium vanadium twenty three होता है, स्कैंडियम टाइटेनियम वेनेडियम, तो यहाँ तीन आ जाएगा, कोई बड़ी बात नहीं है। तो ये हो गया आपका ट्वेंटी एट, ये हो जाएगा आपका टू और यहाँ एट, ठीक है। स्कैंडियम ट्वेंटी वन है तो आर्गन थ्री डी और फोर एस, तो ट्वेंटी और यहाँ वन आ जाएगा। ये हो गया सिंपल कॉन्फ़िगरेशन। तो यहाँ तक आपको सेकंड लेवल भी समझ में आ गया है। और थोड़ा सा और प्रोसीड करते हैं सेकंड लेवल को। क्या अगर केस ऐसे आए तो क्या करोगे, जैसे एफ ई पे चार्ज आ गया, एफ ई पे चार्ज है आपका टू पॉजिटिव, एफ ई पे चार्ज है टू पॉजिटिव, ठीक है। इसको क्या कहते हैं, तो मैं आपको बता दूं, ये फेरस होता है, फेरस आयन, ठीक है। तो ये कैसे करना है सुन लो ध्यान से। पहले नॉर्मल जो आयरन है उसको करेंगे हम थ्री डी और फोर एस। क्या होता है आयरन ट्वेंटी सिक्स होता है ना, तो टू और सिक्स ट्वेंटी सिक्स। अब पीछे से दो इलेक्ट्रॉन निकालो, पीछे से, याद रहे जो मैं बोल रहा हूं उसको ध्यान से सुनना। देखो नॉर्मल कॉन्फ़िगरेशन आपको आ चुकी है, पीछे से दो इलेक्ट्रॉन निकालेंगे तो क्या रह जाएगा। देखो जब भी आप आयन की कॉन्फ़िगरेशन करो तो रफ में पहले उसको लिख लिया करो, जैसे आयरन को लिख लो पहले रफ में, क्या है रफ में, argon three D six four S two. अब पीछे से दो इलेक्ट्रॉन निकाल देंगे तो क्या रह जाएगा, थ्री डी सिक्स रह जाएगा, तो इसको हटा दो, ये आपका आंसर आ गया आयर, आयरन टू पॉजिटिव का। Okay, F E three positive है तो क्या होगा, आर्गन, फिर से यहाँ पर पीछे से कितने, तीन इलेक्ट्रॉन निकाल दो, थ्री है तो तीन, दो ये गया, एक ये गया, तो थ्री डी फाइव। ओके, एक बात जो यहाँ ध्यान देने लायक है वो ये है कि ये तीन तरह के आयन आपको पता होने ही चाहिए। अगर आप इसके स्ट्रक्चर ऑफ एटम का कहीं भी एग्जाम दे रहे हो, नीट में या फिर अपने स्कूल में, तो कौन सा एक फेरस आयन किसे कहते हैं, फेरस आयन, एक होता है फेरिक आयन, ये क्या होता है, ठीक है। और इसी के अलावा ये भी हैं दो आयन, एक होता है क्यूप्रस आयन और एक होता है क्यूप्रिक आयन। और जैसे अगले चैप्टर में जाओगे तो ये दो आयन और भी आ जाएंगे, कौन कौन से, एक का नाम है स्टेनस आयन और एक का नाम है stannic ion. Stannous ion, stannic ion, ठीक है ना, ये नाम आपको पता होने ही चाहिए। तो एक एक करके बताता हूं मैं। फेरस आयन किसे कहते हैं भाई, फेरस आयन होता है F E two positive. Ferric ion कौन सा होता है, थ्री पॉजिटिव। इसी तरह से अगर हम देखें तो क्यूप्रस आयन कौन सा हो गया, क्यूप्रस आयन होता है सी you single positive और ये सी you to positive सबसे ज्यादा एग्जाम में आया है। स्टेनस आयन कौन सा होता है, स्टेनस आयन की अगर बात करें तो ये होता है आपका एस एन टू पॉजिटिव और ये होता है स्टेनिक एस एन फोर पॉजिटिव। तो ये अलग-अलग तरह के तीन आयन है, आप ये इन, इनके नाम देंगे, लाइक कि कॉन्फ़िगरेशन करके दिखाओ, फेरिक आयन की कॉन्फ़िगरेशन करके दिखाओ, तो आपको ये कॉन्फ़िगरेशन करनी है, ठीक है ना। और भी अगर सेकंड लेवल में आगे चलें तो सेकंड लेवल में हमारे पास जो क्वेश्चन है वो ये है।
देखो एक और प्रैक्टिस करते हैं, निकल टू पॉजिटिव की कॉन्फ़िगरेशन क्या होगी। निकल टू पॉजिटिव, निकल होता है 28। तो जैसे कि मैंने बताया रफली आपको क्या करना है, निकल टू पॉजिटिव की कॉन्फ़िगरेशन कर लेनी है इस तरीके से। अगर मैं सिर्फ निकल की कॉन्फ़िगरेशन कर, कर लेनी है, क्या आर्गन कितना होता है निकल 28, तो ये हो जाएगा थ्री डी फोर एस, ठीक है, टू और एट, पीछे से कितने इलेक्ट्रॉन निकालने हैं दो, तो ये दो इलेक्ट्रॉन यहाँ से निकल जाएंगे और आप यहाँ फेयर में लिख सकते हो आपका आंसर है आर्गन थ्री डी एट, इस तरीके से, ठीक है। और अगर बात करें तो Z N two positive, Z N two positive फिर से रफ में आ जाओ, रफ में लिख लो जिंक, जिंक होता है थर्टी, ठीक है, क्या होता है आर्गन थ्री डी और फोर एस, तो यहाँ हो गया आपके दो और यहाँ हो गया आपके, अ, थ्री, आर्गन है तो कितना eighteen plus two twenty plus ten thirty, तो पीछे से कितने इलेक्ट्रॉन निकालने हैं दो, तो ये दो निकाल दो, this is your answer argon क्या हो जाएगा थ्री डी टेन, ये हो जाएगा आर्गन थ्री डी टेन, ठीक है। इसी तरह से एक बार एक स्कूल ने पूछ रखा था एच पॉजिटिव का बताओ, तो नॉर्मल एच हाइड्रोजन का कितना होता है वन एस वन होता है ना, अब वो भी वन भी निकल गया जीरो, तो आंसर आ गया जीरो, ये इसकी कॉन्फ़िगरेशन होगी। तो इस तरीके से हम कॉन्फ़िगरेशन बता सकते हैं, ठीक है ना। अगर एच नेगेटिव का आता है ये केस तो ये हो जाता है वन एस वन होता है, तो एक और ऐड कर दो वन एस टू हो गया, इस तरीके से। तो इस तरीके से ये सेकंड लेवल भी खत्म होता है। अब आते हैं थर्ड लेवल पे, और थर्ड लेवल के की बात कर, करने से पहले मैं पहले ही क्लियर कर दूं कि थर्ड लेवल में से आपका एक कॉन्फ़िगरेशन एग्जाम में आएगी, क्या मतलब आएगी कंफर्म सौ percent. Last level third level, okay. तो क्या कहता है थर्ड लेवल? थर्ड लेवल ये कहता है एक तो क्रोमियम, क्रोमियम की कॉन्फ़िगरेशन जो होता है 24, क्या होनी चाहिए भाई, वैसे तो होनी चाहिए argon three D four S, check करो जैसे कि अभी तक हम रूल फॉलो करते आ रहे हैं, तो वैसे ही क्रोमियम का अगर हम देखें 24 तो ये होती है argon three D four S, यानी, अ, अठारह दो बीस और चार चौबीस, ठीक है, ये होनी चाहिए। बट ऐसा नहीं होता। कैसा होता है, ये डी में चार इलेक्ट्रॉन नहीं होने चाहिए, क्योंकि डी में चार इलेक्ट्रॉन का मतलब है वो डी कहता है एक दो तीन चार, वन टू थ्री फोर कि मुझे एक और दे दो, मैं कंप्लीटली हाफ फिल्ड हो जाऊंगा और फुल स्टेबल होऊंगा। यानी डी फाइव जो होता है वो half filled and more stable होता है। इसी तरह से डी टेन जो होता है वो half filled, oh, fully filled and more stable होता है, ठीक है ना। तो ये दोनों ही स्टेबल होते हैं डी फाइव डी टेन, और ये होना चाहते हैं तो ये क्या करेगा, एक इलेक्ट्रॉन यहां से ले लेगा और आर्गन क्या हो जाएगा three D five four S one. Stability के लिए ये ऐसा करता है।
अब रफ में तो आपने ये सब कुछ कर लिया, फेयर में आपको क्या लिखना है यहाँ पर, वन और फाइव एक्स्ट्रा स्टेबिलिटी के लिए। D five is half filled and more stable, D five is half filled and more stable, D five is half filled and more stable. ये मैंने तीन बार इसलिए बोला है क्योंकि ये एग्जाम में आएगा, ठीक है ना। क्रोमियम एग्जाम में आता है, कॉपर एग्जाम में आता है। अब तो आपको पता ही लग गया होगा, ये इतनी सारी कॉन्फ़िगरेशन कर ली है, दो इतने अलग हैं, इसीलिए एग्जाम में आते हैं। कॉपर की बात करें तो ये होता है ट्वेंटी नाइन। अगर यहाँ भी अगर हम देखें तो argon three D four S, ठीक है, तो ये हो गया आपका एटीन। यहाँ भी अगर मैं इसका रफ पोर्शन देखूं तो कॉपर हो गया ट्वेंटी नाइन, तो ये हो जाएगा argon three D four S, यानी ये दो है और ये नौ है। फिर से एक्स्ट्रा स्टेबिलिटी के लिए क्या कर लेगा ये, अ, यहाँ से एक इलेक्ट्रॉन ले लेगा तो क्या हो जाएगा three D ten four S one, ठीक है ना। ट्वेंटी नाइन है तो अठारह और दो बीस और नौ उनतीस, इसी तरह एक इलेक्ट्रॉन ले लेगा तो कंप्लीट जो आंसर आएगा वो ये आ जाएगा three D ten four S one. Both of them are most important, most important. कौन सा है एग्जाम में, किसी के एग्जाम में ये, किसी के में ये। तो ये थर्ड लेवल चल रहा है और आगे ले चलते हैं थर्ड लेवल को। अगर ये एग्जाम में नहीं आए तो ये आते हैं क्या, क्यूप्रस। क्यूप्रस की कॉन्फ़िगरेशन में इसका नाम स्पेशल लिख रहा हूँ, क्यूप्रस आयन इसी को कहते हैं। तो सी you positive क्या होता है भाई, ट्वेंटी नाइन है ना, तो पहले तो क्यूप्रस आयन का ये बना लो आंसर, मैंने जैसे कि बताया three D ten four S one दिख ही रहा है, पीछे से क्या निकालना है, एक इलेक्ट्रॉन निकालना है। So your answer is this argon three D ten, इस तरीके से, ठीक है। और अगर, अगर आगे चले तो क्यूप्रिक आयन की बात करें तो सी you to positive को कहते हैं क्यूप्रिक आयन। और इस चीज के लिए तैयार रहना कि एग्जाम में सिर्फ इतना क्वेश्चन देंगे क्यूप्रिक आयन, तो आपको ये अपने आप बताना है क्या होता है। तो क्यूप्रिक आयन की बात करें तो पीछे से दो इलेक्ट्रॉन निकलेंगे, एक यहाँ से गया एक यहाँ से गया, तो क्या रह गया आर्गन थ्री डी नाइन, ये रह गया आर्गन थ्री डी नाइन। तो मोस्ट इंपोर्टेंट की लिस्ट में हमारे दो मोस्ट इंपोर्टेंट और आगे, एक क्यूप्रस है और एक क्यूप्रिक है, ये दोनों इंपोर्टेंट है। कौन सा एग्जाम आएगा चेक करते हैं, देखते हैं कौन सा एग्जाम आएगा। तो हाफ फील्ड जो होते हैं कौन कौन से, ये डी फाइव और डी टेन के, ये क्या होते हैं, ज़्यादा स्टेबल होते हैं, एक्स्ट्रा स्टेबल। अब एग्जाम में एक क्वेश्चन ये पूछ लेते हैं कि भाई ये एक्स्ट्रा स्टेबल होते हैं क्यों होते हैं, एक्स्ट्रा स्टेबिलिटी का कारण बताओ। तो एक्स्ट्रा स्टेबिलिटी जो है इसकी जो रीज़न है वो ये है कि, अ, आपकी एनसीईआरटी में मैं एक पेज है उस पर अंडरलाइन कर देता हूँ, ये दो रीज़न जो हैं इसके, why these are extra stable, D five D ten stable क्यों होते हैं। आपकी एनसीईआरटी उसकी जो लास्ट पेज है उसको निकाल लो, इसमें इसका रीजन दे रखा है।
ये देखो, ये है, इन्होंने बताया cause of stability of completely filled और हाफ फिल्ड सबशेल, यानी डी फाइव ये रहा, डी फाइव और डी टेन दोनों। तो दो रीजन है आपके जो लिखने हैं आपको, एक सिमेट्रिकल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इलेक्ट्रॉन, ठीक है ना, एक क्या हो जाएगा सिमेट्रिकल डिस्ट्रीब्यूशन इलेक्ट्रॉन, और दूसरा क्या हो जाएगा एक्सचेंज ऑफ एनर्जी, ठीक है ना, एक्सचेंज ऑफ एनर्जी। ये दो रीजनों की वजह से, एक तो ये सिमेट्रिकल डिस्ट्रीब्यूशन होता है इलेक्ट्रॉन का, पाँच है तो पाँच इलेक्ट्रॉन, ठीक है ना, और एक्सचेंज, ये आपस में एक दूसरे से जो इलेक्ट्रॉन है ना ये एक्सचेंज कर सकते हैं अपनी एनर्जी, जिसकी वजह से ये एक्स्ट्रा स्टेबिलिटी की कैटेगरी में आता है, ठीक है ना। तो देखो टॉपिक भी यही था, stability of completely and half filled subshell जो होती है वो क्यों होती है, तो ये दो रीजन थे इसके, ठीक है, स्टेबिलिटी। तो ये था, ये था आपका Electronic configurations का सारा सेक्शन जो हो गया खत्म। तो ज़्यादा चांस है वो क्यूप्रस आयन, क्यूप्रिक आयन और क्रोमियम कॉपर में से ही जो क्वेश्चन को पूछेगा। आपको दो ही चीज़ें याद रखनी है, एक जो मैंने शुरू में ही क्लास में बता दी कि लिखने में लिखते तो पहले हैं किसको, थ्री डी को, और फिल करते हैं किसको पहले, फोर एस को। कई बेचारे बच्चे क्या करते रहते हैं, इसको ना इसका रट्टा मारते रहते हैं कि ना इस कॉन्फ़िगरेशन को हम रट लें, तो रटने की ज़रूरत है ही नहीं, आपको कुछ नहीं रटना इसमें से। आपको करना क्या है, सिर्फ और सिर्फ इस चीज़ पे ध्यान रखो, वन है तो एस खत्म, टू है तो two S two P, three है तो three S three P three D, ठीक है ना, और फोर है तो फोर एस, बस इतना ही, इतना ही आपके सिलेबस में है। लिखते हमेशा पहले थ्री डी को हैं, लेकिन फिल किसको करते हैं पहले हमेशा फोर एस को, बस इतना ध्यान रखना है। और ये कॉन्फ़िगरेशन आपकी याद करने की जरूरत ही नहीं है। वन है तो वन है, टू है तो टू है, थ्री है तो थ्री है, orbital three P three S three P three D, इस तरीके से याद कर लो, खत्म खेल, ठीक है। और आयन की बात अगर कभी भी आ जाए तो याद रखो हमेशा इलेक्ट्रॉन पीछे से निकालते हैं, ठीक है ना। अगर ये जिंक है, जिंक टू पॉजिटिव करना तो पीछे से ये दो इलेक्ट्रॉन निकलेंगे, ये दस में से मत निकाल देना गलती से भी, वो गलत हो जाएगा फिर आपका, ठीक है। तो ये थी आपकी Electronic configurations का कंप्लीट पोर्शन, उम्मीद आपको समझ में आया होगा। अगली क्लास में हम क्वांटम नंबर के जितने भी एक्स्ट्रा क्वेश्चंस हैं सारे खत्म कर देंगे। तब तक के लिए thank you so much, take care.